ज़्यादा बोलने की आदत तो वैसे लेडीज़ की होती है, लेकिन अगर आप शर्म की वजह से भी कम बोलते हैं तो यह बहुत अच्छी बात है। ऐसे ही बने रहिए, क्योंकि कम बोलने के बहुत फ़ायदे होते हैं। कम बोलने वाले ज़्यादा होशियार होते हैं, क्योंकि यह लोग ज़्यादा सुनते हैं। जब हम बोलते हैं तो वही बोलते हैं जो बातें हमें पता होती हैं, पर जब हम सुनते हैं तो बहुत कुछ सीखते हैं। कम बोलने वालों को सब दोस्त बनाना पसंद करते हैं। हमको भी वो लोग पसंद आते हैं जो हमारी सुनते हैं। कम बोलने वालों का दिमाग शांत रहता है। ज़्यादा अगर आप बोलते हैं तो आपकी एनर्जी बर्बाद होती है। जो लोग कम बोलते हैं वो चिड़चिड़ाते नहीं हैं, इरिटेट नहीं होते, फ्रस्ट्रेट नहीं होते। बस उनका मकसद अपनी ज़िंदगी पर फोकस करना होता है। मान लो उसने डॉक्टर बनना है किसी ने, तो उसका दिमाग बस उसी में ही है कि मुझे मुझे किसी से फालतू नहीं बोलना, सारा दिमाग अपना पढ़ाई पर, अपने मकसद पर। और आपने देखा होगा कम बोलने वाला जब बोलता है तो सब उसकी बात को बहुत ध्यान से सुनते हैं और उसकी बातों को समझते भी हैं। जबकि ज़्यादा बोलने वाला कोई इम्पोर्टेंट बात भी बता रहा हो तो उसकी बात पर कोई ध्यान ही नहीं देता। मतलब उसकी इज्जत इतनी ख़त्म हो चुकी होती थी, कहते थे ऐसे ही बोलता रहता, जबकि वो उतनी बड़ी बात बता गया, इंपॉर्टेंट बात है, उसने किसी ने सुनी नहीं, ध्यान ही नहीं दिया। कम बोलने वाले सोच समझ कर बोलते हैं, इनको लोग इज्जत की नज़र से देखते हैं। जो कम बोलते हैं वो किसी से बहस के चक्कर में नहीं पड़ते, किसी से उलझते नहीं हैं, उनके कभी आपने लड़ाई झगड़े नहीं देखे होंगे। ज़्यादा बोलने वाले के मुंह से भी वो निकल जाता है जो उसे नहीं बताना था, यानी अपने ऐसा सीक्रेट भी उसके मुंह से निकल जाता है। जैसे कि उसके भाई बहन की बात है, कुछ भी है, पेरेंट्स ने कहा था किसी को बताइए मत, तो वो वो बात भी बता जाता अपने घर की बात उसको नहीं बतानी थी। अब जो मुंह के शब्द जो निकल गए वो वापस तो नहीं ले जा सकते। तो कम बोलने से क्या होता है, आपका समय बचता है, आप टेंशन में नहीं रहते हैं। चुप रहने से समझने के लिए, अगर आप चुप रहते हैं तो हर बात को समझने के लिए आपके पास समय होता है, जिससे आप सही फैसला ले पाते हैं। आप वही बोलें जिसकी आपको नॉलेज है, जिसकी नॉलेज नहीं है तो कम ही बोलें, क्योंकि ना बोलोगे तो फिर वही बोलेंगे इसे ये तो लल्लू है, इसको कुछ आता नहीं है, ये तो तो अपने आप को प्रेजेंट भी रखना है तो कम ही बोलें। जब नॉलेज के बिना तो कम ही बोलें। बिना नॉलेज के बोलने से क्या होता है, आपकी मजाक ही बनती है।
अगर स्टूडेंट है, वो क्लास में ज़्यादा बोलता है तो टीचर से डांट ही खाता है। सास ज़्यादा बोलती है तो बहू से बहस हो जाती है, लेकिन अगर बहू समझदार है, कम बोलती है तो बात आगे नहीं बढ़ती है। और ऐसे ही अगर आप बुज़ुर्ग हैं, घर में रहते हैं, बीमार हैं, आप अपने बच्चों के साथ रहते हैं और आगे भी उनके बच्चे हैं, बेटा बहू नौकरी पर जाते हैं, थके हुए बेटा बहू घर से आते हैं तो बच्चे घर में पढ़ते हैं, तो आपको उस माहौल में कम बोलना चाहिए। क्योंकि बच्चे फिर बोलते हैं कि मैं दा दादी ने पढ़ने नहीं दिया, फिर पीछे फिर बहू क्या बोलती है कि वैसे तो बीमार हैं पर पता नहीं इतना बोल कैसे लेते हैं। तो ऐसी नौबत आने ही क्यों दो, क्यों अपनी बुराई लो। जो चीज़ आपके हाथ में है, कम बोलना तो हमारे हाथ में है, तो इसको तो हम कंट्रोल कर सकते हैं। बेटा बहू को मत टोको, कम बोलो, उन्हें अपनी ज़िंदगी जीने दो, आपने अपनी ज़िंदगी जी ली। अगर जॉइंट फैमिली में भी रहते हो तो सुनो ज़्यादा, बोलो कम। कम बोलते हैं आजकल लोग क्यों फ़ोन की जगह हो सके तो मैसेज करो। आपने देखा होगा कि यहाँ तक कि फेस्टिवल भी आते हैं, अगर दिवाली को भी ले लें तो भी कितना बड़ा फेस्टिवल है, तो भी लोग दूसरे एक दूसरे को G I F, best wishes, video या टाइप करके व्हाट्सएप पर ही भेज देते हैं। ये नहीं कि एक एक को फ़ोन करके आधा आधा घंटा एक एक घंटा बात करते हैं। वो ज़माने गए, क्योंकि आज कोई बोलना ही नहीं चाहता ज़्यादा। पैसा कमाने के लिए आजकल हर कोई जॉब कर रहा है या कोई ना कोई काम कर रहा है, तो किसी में इतनी पेशेंस भी नहीं है, कोई ज़्यादा सुनना नहीं चाहता और ना ही किसी के पास इतना समय है। इसलिए कम बोलें ताकि दूसरा आपसे बात करना पसंद करे। ऐसे ना हो कि आपकी आपस में फ्रेंड सहेलियों से भी रिश्ता आपका टूटता जाए, मतलब लोग आपसे कतराने लगें। कम बोलने से जो अगर जो आपका कोई कम बोलने वाला है तो उसका एक फ़ायदा और ये होता है, कम बोलने वाले से आप अपने मन की बात शेयर कर सकते हैं। वह आपको सलाह भी अच्छी देगा और आपकी बात को आगे भी किसी को नहीं बोलेगा। क्यों? क्योंकि उसे ज़्यादा बोलने की आदत ही नहीं है, उसे बात का पतंगड़ बनाने की आदत नहीं है, बुराइयाँ करने की आदत नहीं है। और वैसे भी पता जितने मुँह उतनी बातें। आपने एक बात किसी को बताई, ज़्यादा बोलने वाले लोगों के लिए कह रही हूँ, आपने एक बात किसी को बताई, वो आगे दूसरों को कैसे बताता है, फिर दूसरा तीसरे को कैसे बताता है, ये बात करते करते पत्नी क्या की क्या बन जाती है। लेकिन कम बोलने वाला इंसान अपने तक की बात को सीमित रखता है। ज़्यादा बोलने वाला इंसान अनजाने में बहुत कुछ बोल जाता है, क्योंकि उसे तो बोलना है बस, उसे ये नहीं पता मैं क्या बोल रहा हूँ।
और कई बार ज़्यादा बोलने से दूसरा नाराज़ भी हो जाता है, फिर पछताता है कि मुझे ऐसा बोलना नहीं चाहिए था। उसे यहाँ तक कि रिश्ता बचाने के लिए सॉरी भी बोलना पड़ जाता है। तो क्यों ऐसी नौबत आए कि आपको माफ़ी मांगनी पड़े? तो सॉरी बोलना बहुत बड़ी बात है। क्यों इतना इंसान छोटा जाए कि दूसरे को माफ़ी मांगनी पड़े और फिर रिश्ते को सुधारना पड़े। ज़्यादा बोलने वाला अगर सामने से आ भी रहा होता है ना तो लोग उसे नज़रअंदाज कर देते हैं, जैसे देखा ही नहीं। लगता है कि अब ये अगर ये मेरी से मैंने इसकी मेरे से आँख में लगे ना तो ये मेरा एक घंटा ख़राब कर देगा, मेरा दिमाग खाएगा। ऐसी सोच बन जाती है उसकी। और कभी उसका से पास मजबूरी में पाला पड़ भी जाता है, उस टाइम तो बंदा उसको झेलता है बड़ी मजबूरी में, फिर पीछे से बोलता है पता नहीं है क्या खाता है, इतना बोल कैसे लेता है। क्योंकि सच बात है, आज के लाइफस्टाइल के हिसाब से भी ये किसी में इतनी पेशेंस ही नहीं रही है ये कोई ज़्यादा बोल पाए और ठीक है, किसी को कम बोलने को कहो ना तो कहता है क्यों, हम कमज़ोर हैं, हम तो बोलेंगे। अरे कम बोलने से कोई दबता दबता नहीं है। अगर आप कम बोलोगे तो आप छोटे नहीं हो जाओगे, कमज़ोर नहीं हो जाओगे, बल्कि ये तो बहुत बड़ा गुण है, ये बहुत बड़ी ताकत है अगर आप इसको आज से ही अपनाना शुरू करते हैं तो। कई बार आपको पछतावा होता है कि काश उस समय मैं कम बोल लेती तो बात इतनी ना बढ़ती। कम बोलोगे तो किसी की बुराइयां भी नहीं करोगे, बस क्योंकि ये लेडीज़ में क्या होता है कि बैठी इकट्ठी तो बुराई शुरू हुई तो पता नहीं क्या मज़ा आता है टाइम पास करने में। तो इस अगर आप इस आदत से बचें, आपने एक बात कैसी बताई दूसरा आगे कैसे बताएगा, वही मैंने जैसे आपको पहले बताया। आज की बिज़ी लाइफ ज़िंदगी में इसके पास इतना समय नहीं है ज़्यादा बोलने वाले को बर्दाश्त करने का। कम बोलने वाले से बीपी हाई इनका रहता है, उनका बीपी हाई भी नहीं होता। कम बोलने वाला अपनी ज़िंदगी में सिंसियर होता है क्योंकि उसे फालतू की बातों में इंटरेस्ट ही नहीं होता, उसे अपनी ज़िंदगी का मकसद ध्यान होता है और वह उस पर ध्यान करता है और वह सफल भी होता है। प्लीज़ इस ek sabak चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करना फ्री है। Thanks for watching.